हेलो फ्रेंड वेल्कम को सिप्रास वाल्ड मैं आज आप लोगों के लिए कुछ नय आला आई हूं दिवाली में जो प्लास्टिक बॉटल होता है ना आप लोग क्या करते हैं वह फेक देते हैं वह वेस्ट होता है तो हम लोग कुछी से दिया पनाएंगे जिसका खर्चा भी पिलकुल नहीं है और दिखने में बहुत अच्छा है मैं और मेरे बच्चे मानके आप लोगों के लिए ये बनाएंगे देखिए तो चलिए इसको कैसे बनाता है और कैसे डेकरेट करते हैं मैं आप लोगों की साथा सेल्ट करते हूं तो देखिए फ्रेंड्स ये लोग बच्चे तो बहुत खूस हैं वैसे भी प्लास्टिक बोटल यूज नहीं होता है तो उन्होंने यह आइडिया सोचा तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है आज हैपी दीबाली तो हैपी होने ही वाला है क्योंकि बाहर तो ज़्यादा नहीं जा सकते लेकिन घर में तो एंज़ाई करी सकते हैं देखिए इन लोगोंने ऐसा गोल या फिर चोकन सेप में काट लिया है आप चोकन या गोल सेप में इसको काट सकते हैं फिर इन्होंने आगर बछेद में से यह लोग कोटन के जो कापूस रहते हैं वो दिया बाना सके बाती फिर यह लोग एक बाउल में और ग्लास पाणी ले लिया है फिर इसको डेकोरेट कर रहे है थोड़ा जो चमकी होता है golden silver color का फिक थार्म ओकॉल जो भी घड़ में रहता है आप उसी से अगर आपके घड़ में फ्लावर भी है आप उसको भी ऐसा तोर तोर के उसमें डाल सकते हो पर मिरे पस आप भी नहीं था तो इसी से काम चला रहे हैं आभी ये गोल्डिन कलर का चम की है और इन लोगों को ये बनाती हुए छोटी उनको देख रहे हैं वो भी सीख रहे हैं वो भी जब थोड़ी बड़ी हो जागे वो भी बना लेंगे तो देखिए आभी कॉटन का उन लोगों ने बाती बना लिया है तो उसमें राई का तेल डाल रहे है पानी में फिर कॉटन को उसमें थोड़ा तेल लगा रहे है और बावल में पानी में भी थोड़ा राई का तेल डालना है है और देखिए उढोगौ ऐसे फिर और जो बना है हूम ओ लोग अभर इसका पानी में छोड़ रही है यह तेयर रहाए रहा है पानी में अभी दो कि इन लोग ने इसे जला दिया वाव इतना अच्छा लग रहा है कि दिवाली तो दिवाली ही लग रहा है देखिये इतना अच्छा बनाया ना अच्छा बनाया और मैंने चॉकलेट बनाया है यह चॉकलेट की रेसिपी मेरी सिप्क्रास कीचन चैनल में है आप जाके वहाँ पर चेक कर सकते तो फ्रेंड्स बाई है आप्यकर बाई